दोस्तों, मैं Kunal kalra आपका अपने इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे compatibility of life path number 2 and life path number 3। इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि आपकी डेट ऑफ बर्थ अगर 2, 2, 11, 20 या 29 है, या फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ का टोटल 2 है, या फिर आपकी डेट ऑफ बर्थ 3, 12, 21 और 30 है, या आपकी डेट ऑफ बर्थ का टोटल 3 है। ऐसा कुछ भी आपके पार्टनर के साथ है, मान लीजिए एक नंबर आपके साथ है और एक आपके पार्टनर के साथ है, तो आपके बीच में Compatibility कैसी रहेगी, इस बारे में इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैंने 2 के बारे में पहले भी बताया है कि life path number 2 कैसा होता है या बेसिक नंबर 2 कैसा होता है। देखिए, 2 एक अट्रैक्शन का नंबर होता है, 2 एक अटेंशन सीकर होता है। उसकी कॉन्ट्ररी अगर हम 3 की बात करें तो 3 एक जुपिटर का नंबर होता है। 3 को रूल करता है जुपिटर। अब जुपिटर है तो इसका मतलब उसकी जो शार्प, मतलब जो उसकी सोचने की शक्ति है वो एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्ट्रांग है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्ट्रांग है, बंदा शार्प माइंडेड है, दूर दृष्टि उसकी बहुत स्ट्रांग है, वो आने वाली प्रॉब्लम्स को सूंघ लेता है या समझ लेता है, उसको मतलब दूर का देखने की आदत है। वो कोई भी प्लानिंग छोटी नहीं करता, वो बहुत दूर की प्लानिंग करता है, वो बहुत दूर तक उसने सोचना है कि भैया ये प्रॉब्लम आज नहीं आ रही, ये प्रॉब्लम आने वाले टाइम में आ जाएगी, इस आदमी के साथ हमें कम टाइम स्पेंड करना है, ये आदमी आगे जाके हमें धोखा दे सकता है, या ये आदमी आगे जाके ऐसा हो सकता है, इसके साथ हमें ये डॉक्यूमेंट्स रखने हैं, ऐसे मतलब सारी चीज़ें वो बहुत सोच के चलता है। उसके अदर मतलब ऑन the other hand 2 कैसा होता है, 2 मन की सोचता है, उसके मन को जो अच्छा लगा है वो फिर दूर की नहीं सोचता, उसने मन के मुताबिक फैसला लेना है। अब देखिए, थोड़ा सा बारीक मैं जाऊंगा, इसको ध्यान से समझिएगा। होता क्या है कि कई बारी जो डेट ऑफ बर्थ 2 होती है उसका अपना भी, उसके अपनी डेट ऑफ बर्थ के अंदर भी 3 कभी होता है, जैसे 1983 बॉर्न हो गया या मार्च का बॉर्न हो गया तब भी 3 आ गया, तो उसका अपना वो होता है, तो वो बड़ा सोच समझ के फैसला लेता है। मगर एट the end जो कहते हैं ना, फैसला जो एंड में लेगा वो मन से ही लेगा, वो सारी चीजें सोचेगा, दूर की सोचेगा। मगर 3 वाला जिसकी डेट ऑफ बर्थ 3 है या जिसका लाइफ पाथ नंबर 3 है, उसकी दूरदृष्टिता का मुकाबला आप इससे नहीं कर सकते जिसके मार्च में 3 है, क्योंकि इसका 3 स्ट्रांग है उसके 3 से। तो ये जो फैसला लेगा ये सोच के ऊपर लेगा जो 3 वाला होगा, और जो 2 वाला होगा वो मन के मुताबिक फैसला लेगा। जैसे शादी का कोई डिसीजन है किसी भी चीज का, तो अगर उसके मन को लगेगा कि नहीं यार ये जो सामने वाला पर्सन है केयरिंग है, ये सामने वाला जो पर्सन है ये बहुत मेरा ख्याल रखता है, ये मुझे बहुत प्यार करता है, ये मेरे मन को जीत चुका है, शक्ल कैसी भी है, पैसा है नहीं है, कुछ भी है, सोचना नहीं है, मन को ये भाग है। मन को आप कभी YouTube भी स्क्रॉल करें या आप रील्स भी आजकल बनती हैं, कई बार मैंने ऐसे भी देखा है कई बार वो भी कर रहे होते हैं इनके बारे में, क्या बोलते हैं उसको, कमेंट भी कर रहे होते हैं, बता भी रहे होते हैं कि that he is a fraud person, he is ये आपको यूट्यूब ग्रो करने की स्कीम बता रहा है, मगर ये खुद सोशल मतलब ऐसे वीडियोस बनाता है जिसके अंदर अटेंशन सीकर वाले वीडियोस होते हैं। तो इस तरह के वीडियोस बनाता है और साथ में वो नॉलेज भी दे रहा है, तो वो नॉलेज नहीं होती उसके पास, मगर वो अटेंशन सीकर मतलब जो, अब मैं कैसे बताऊं, मेरे पास वो वर्ड नहीं समझ आ रहे, कहने का मतलब है जो फिल्मी सॉन्ग्स के ऊपर जो वीडियोस बनाते हैं वो बनाते बनाते वो एकदम से नॉलेज पे कन्वर्ट हो जाते हैं। तो ये दोनों का मैच नहीं है, मगर उसकी तरफ लोग अट्रैक्ट होते हैं तो उससे नॉलेज भी लेते हैं। मतलब अगर आप अट्रैक्टिव हैं, आपकी स्पीच में दम है, भले ही आपकी नॉलेज खराब हो, आप राइज कर जाएंगे। इधर आपकी नॉलेज अच्छी है मगर आपकी स्पीच में या आपकी एक्सप्लेनेशन में इतना दम नहीं है तो आप राइज नहीं कर पाएंगे। तो कहने का मतलब है कि अगर दो वाले के सोचने का तरीका ये हो गया, इधर तीन वाले का सोचने का, तीन वाले ने डिसीजन कैसे लेना है, तीन वाले ने कहना है मैं इससे शादी कर रही हूँ या कर रहा हूँ, मैं इसके साथ रिलेशनशिप में जाऊँगा तो कैसे जाऊँ, ये कहीं मेरे परिवार के लिए ठीक है नहीं है। उसने परिवार के बारे में ज़रूर सोचना है, उसने अपने बारे में कम, उसने ये देखना है। मतलब वो एकदम से अपना रूप जो होगा ना, वो तीन डेट ऑफ बर्थ वाला या life path number 3 वाला, उसने क्या करना है, अपने दिमाग में एक इमेज बना लेनी है सामने वाले की कि अब मेरे अगर पेरेंट्स इसको देखेंगे तो उसके बारे में क्या सोचेंगे। तो वो अपने लिए कम पसंद करेगा और अपने पेरेंट्स की नज़र से देख के अपने पार्टनर को ज़्यादा पसंद करेगा। ये बात शायद मैं अपनी क्लियर ना कर पाऊँ क्योंकि मेरे भी वो मून थोड़ा सा वीक है। तो मेरा कहने का मतलब अगर आप समझ रहे हो तो उसको ध्यान से समझेगा कि अगर तीन वाले के पेरेंट्स को आपने खुश कर दिया तो वो ऑटोमेटिकली खुश हो जाएगा। उसके पेरेंट्स अगर मान गए कि उसके पेरेंट्स अगर आपसे कन्विंस हैं तो समझ लीजिए आपके नंबर अच्छे हो गए, रिलेशनशिप में आप पास हैं। अगर आपके उसके पेरेंट्स की नज़र में आप स्कोर नहीं कर पाए तो इसका ये मतलब है कि आप उसके लिए परफेक्ट पार्टनर नहीं है। तो एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि पेरेंट्स के का जो चहीता और पेरेंट्स के बारे में जो सोचने वाला, वो लाइफ पाथ नंबर 3 वाला होता है। तो अब दोनों के बीच में डिफरेंस कैसे आएंगे, इस हद तक का हिंट मैंने आपको दे दिया है कि एक मन के मुताबिक चलेगा, एक ने अगर फैमिली के अंदर रहना है या फैमिली से किसी से प्यार करना है तो दिल खोल के प्यार करना है, उससे जो लेना है आप 2 तारीख वाले से ले लो, तो जो उसका मतलब फ़ायदा उठाना है उठा लो, वो हर तरीके से आपसे प्यार दे भी देगा और प्यार ले भी लेगा। मगर 3 वाला कहेगा सिस्टम से चलना है, तो वो सिस्टम और प्यार के बीच में लेके हमें कह सकते हैं कि थोड़ी बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग या थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आ सकती है। इसको अवॉइड करने के लिए क्या करें, जैसे मैंने बताया कि अगर जब पता चल जाए प्रॉब्लम ये है, 3 वाले को थोड़ा सा बेंड होना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि भैया ये जो है ये मन से सोचता है, तो सारे डिसीजंस मन से नहीं लेने चाहिए, उसकी हेल्प करे, उसको सपोर्ट करे। और मन वाले को क्या करना चाहिए कि 3 वाले की बात समझे, क्योंकि 3 वाले की दूरदृष्टता अच्छी है। अगर वो 3 वाले की कहे सुन के चलेगा फायदे में रहेगा। तो इस हिसाब से इनके पेयर अच्छे बन जाएंगे, इस हिसाब से इनके पेयर बन सकते हैं। आशा करता हूँ जो इन्फॉर्मेशन मैंने शेयर की है मैं सही तरह एक्सप्लेन कर पाया हूँ। कुछ गलती हो तो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। जल्दी मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, आपका समय शुभ।